रामलीला और बाजीरा मस्तानी जैसी सूपर हिट फिल्म में डारेट करने वाले भनसाली इन दिनों पदमावती की शूटिंग में बिजी है ये तो हर कोई जानता है कि भनसाली के फिल्म काफी बड़े लेवल पे बनने जा रही है फिल्म को 150 करोड के बजट से बनाया जा रहा है ऐसे में फिल्म का एक एक सीन बहुत ही अच्छे तरीके से शूट किया जा रहा है जिसके चलते रनवीर सिंग को 24 जोड़दार चाटे खाने पड़ गए है हो गए ना अब भी शौग लेकिन जनाब हम एक दम सही कह रहे है दरसल माजरा ये है कि फिल्म का एक सीन शूट हो रहा था जिसमें रजा मुराद को रनवीर सिंग के गाल पर एक थपड जड़ना था इस एक थपड में परफेक्शन लाने के लिए भनसाली ने दोनों एक्टर्स को कई बार ये सीन कराया जिस कारण से रनवीर सिंग को रजा मुराद के भारी हाथ से 24 बार थपड खाने पड़े वैसे इस खबर को सही बताते हुए रनवीर ने एक ट्वीच भी किया है उन्होंने एक न्यूस पेपर का स्क्रीन शॉर्ट लेकर इसे पोस्ट किया है जिसमें ये खबर छपी थी कि रनवीर ने अपने पोस्ट में लिखा है ये खबर सही है बतादे कि पदमावती की आधे से जादा शूटिंग पूरी हो चुकी है इस फिल्म में रनवीर के अलावा दिपीका पादुकोन और शाहित कपूर भी मुख्ये भूमी का में है ये फिल्म साल 2018 के मिट में रिलीज होगी NMF News की रिपोर्ट